साधी का जहांसा दे करके गोवा से बिहार बुलाई और बिहार बुला करके बिरहमिश से हत्या करवा दी। आखिर क्या है पुरी घटना की सचाई इसके बारे में आपको बिस्तार से बताते हैं पूरा बीडियो के अंध तक बने रहिएगा। दरसल ये घटना बिहार के मुझफर पूर के मुझफर पूर सदर थाना छेतर की है। प्रेमिका का नाम ललीता है और प्रेमिका नाम जैपरकास है। जब जैपरकास की मुलाकात हुआ तो दोनों आपस में बाचित करने लगें, नमबर एक्सचेंज कियें, आपस में दोनों की दोस्ती हो गई, दोनों धीरे धीरे बाचित करने लगें और दोनों की दोस्ती प्यार में बदल गया। और दोनों की तब से लेकर अब तक तीन साल की relationship रहा और इस तीन साल में दोनों के बीच में इतना कुछ हुआ जिसकी चर्चा आज मैं कर रहा हूँ ललिता भी PC के तयारी करने के लिए पटना चली आती है वही उसी साल जै परकास भी गोवा चला जाता है कमाने के लिए और वहाँ पर जनरेटर अपरेटर की काम करता है और प्रती माह ललिता को 5000 रुपिया भेजा करता था ताकि ललिता आगे की परहाई अच्छी से कर सके और अपनी तयारी बहुत बढ़िया से कर सके और पटना में रहने के लिए उसको कोई दिक्कत ना हो सके ललीता भी तयारी कर रही थी और परकास भी वहां रह करके काम कर रहा था दोनों की दोस्ती और दोनों की प्यार काफी अच्छा से चल रहा था ये बात ललीता के परिवार वाले को भी पता चल गया जब ललीता के परिवार वाले को ये बात पता चला तो ललीता के पिता, ललीता के भाई और ललीता के जीजा जे परकास के घर रिष्टा ले करके पहुँच जाते हैं जब जे परकास के घर रिष्टा ले करके पहुँचते हैं उसमें जे परकास के पिता जी घर पर नहीं थे तो दोनों की रिष्टे के बारे में ज्यादा बिस्तार से चर्चा नहीं हुआ लेकिन लगभक साधी तैही हो चुका था जे परकास के परिवार वाले ये बोले कि ठीक है जब जे परकास के पिता जी बाहर से आएंगे तो इसके बाड़े में और विश्तार से बाचीत हो जाएगा और हम लोग रिष्टा पक्के कर लेंगे और बाकी जो आगे की रिती रिवाज जो भी होगा उसको अच्छे से निभा करके दोनों की साधी कर देंगे लेकिन एक दिन की बात है जैपरकास ललिता को फोन करके रात में वीडियो कॉल पर बात करना चाहा और ललिता को वाटशे पर कॉल किया उसमें ललिता के साथ उसके बेडरूम में कोई और लर्का पहले से मौजूद था जब जैपरकास ललिता को बेडरूम में किसी और लर्का के साथ देखा तो वो काफी गुशा गया और काफी परसान हो गया कि ये लर्का कोन है जिसको हम जानते नहीं है और नहीं ये आपके रिष्टेदार है कभी मैंने इसके बारे में जाना नहीं ये सारी बाते जो है जैपरकास की मा मीडिया से बताई जब ये बात जैपरकास को मालूम चला कि ललिता जो है किसी और लर्के के साथ भी अफेर में है तो दोनों के बीच में जो है दुरियां बढ़ते गई दोनों के बीच में आखिर क्या गलती रह गया हम हमारे बीच में कि तुम मुझे जो है इस तरीके से धोखा दे रही हो लेकिन दोनों की लराई जो है और भरती गई ललीता जो है एक दिन फोन करके जै परकास की मा को बोलती है कि आप अपने बेटे को समझा दिजिए आपका बेटा बिगर गया है आपके बेटा से हम अब साधी नहीं करेंगे आपकी बेटा मुझे पसंद नहीं है आपकी बेटा ठीक नहीं है आपके बेटा बहुत गलत है आपके बेटा हम पर शक करता है इसलिए हम यह साधी नहीं करना चाहती हूँ जब ये बात ललीता जैपरकास की मा को बोली तो ललीता जैपरकास की मा जैपरकास को कॉल करके जैपरकास से इस सारा बात बताई और जैपरकास को समझाई भी कि जाने दो बेटा अगर ललीता तुमसे साधी नहीं करना चाहती है तो छोड़ दो क्यों उसके पीछे पड़े ह क्यों इतना परशान हो लेकिन जय परकास बोलता है कि नहीं मा मैं ललीता से बहुत प्यार करता हूँ ललीता नहीं मिलेगी तो मैं मर जाओंगा ललीता के लिए मैं क्या कुछ नहीं किया हूँ इतना पैसा खर्च किया हूँ हर महीने उसको पढ़ने के लिए उसके खर्च में मैं पैसा भी भेजता रहा क्या कुछ नहीं किया ललिता से मैं बहुत प्यार करता हूँ वो नहीं मेलेगी तो मैं नहीं जीऊंगा ये बात बोला और इतना बोल करके फोन काट दिया फिर अगली बार जो है ललिता की और जै परकास की इसी को ले करके बाचीत होता था और काफ चीजे चलता रहा, फिर जो है कभी ललीता और जैपरकास में बाचित होता, कभी नहीं होता, ऐसी चलता रहा, यह सारा भाज जो है जैपरकास की मा मीरिया से बताई, फिर आगे यह हुआ कि जैपरकास जो है, ललीता और जैपरकास के बीच में कुछ सेकरेट फोटो था, प्र जो है गहरा रिष्टा है और हम दोनों की रिष्टा यहां तक आ चुकी है इसलिए हम जो है ललिता से ही साधी करेंगे अनता किसी और से साधी नहीं करेंगे लेकिन और मामला बिगर जाता है और जैपरकास से ललिता की भाई और जीजा और नफरत करने लगते हैं पहले जो प इस तरीके से फोटो वीडियो बनाया है, इसको सोसल मीडिया पर सेयर कर देगा, तो हमारा इज़त निलाम हो जागा, जो भी था उसके दिमाग में निगेटिव आने लगा, और जैपरकास से काफी नफरत करने लगा, और ललीता भी नफरत कर रही थी, वही ललीता और भाई और ललीता के जो भी और सागे समन्दी थे, लोगों ने मिल करके जो है, ये पलान बनाया कि जैपरकास को किसी तरीके से बुलाना है, ललीता जैपरकास को एक दिन कॉल करती है, और ये बोलती है कि हमारे घर परिवार वाले मान गहें, मैं आपसे साधी करना चाहती हूँ, ह बहुत खुश हो जाता है कि चलिए जाने दिजिए, जो गलती हुआ से हुआ, अब आगे जो है, अपना जिन्द की बहुत अच्छे से गुजारना है, हम दोनों साधी कर लेंगे, और जैपरकास भी पूरा ललीता को पाने के लिए जी जान से चाहता था, जैपरकास भी गो से बोला कि भावी मैं मार्केट जा रहा हूं, मार्केट से सबजीद लेते आता हूं और वहीं मेरे कुछ दोस्त हैं, दोस्त से भी मिल करके चला आऊंगा, रात के आठ सारे आठ बजरे होंगे, उसमें जैपरकास के भावी कॉल करती है, लेकिन कॉल लगता नहीं है, उसके पलानिंग जो है, पहले ही से जैपरकास भी कर चुका था, कि जैसे ही हम आएंगे, आपके परिवार वाले से मिल लेंगे, क्योंकि ललीता के परिवार वाले भी मुझफरपुर के सदर थाना के आसपास में रहते थे, वहीं पर मिलने का पलानिंग ये लोक बाचित साहिद ह हुआ होगा, जैपरकास मार्केट के बहाने जाकर के ललीता से मिलने गया, सुबह में एक सूटकेस में लास मिलता है, और वो लास किसी और का नहीं, बलकि जैपरकास के लास था, उस रात जैपरकास को ललीता मिलने के लिए अपने म मेरे भाई के रूम पर बोलाती है, वहीं पर जैपरकास को चाकू से गला रेद करके हत्या कर दिया जाता है और उसके बोडी को बिरहमी से काट करके बोरा में डाल करके सुटकेस में डाल करके सरक के चाट में फेक दिया जाता है डेड बोडी को सूटकेस में साइकल पर लाद गर के ले जाया जा रहा था एक घटना CCTV केमरा में कैध हो गया और एक CCTV फोटेस भी मैं आपको दिखा रहा हूँ देखिए कि किस तरीके से जो है ये सूटकेस में बंद करके जै परकास के डेड बोडी को ले जा करके वो फेक रह और कितना बेरहमी से जो है जय परकास को हत्या किया गया जरा सोचिए कि प्यार करना कितना गुना है इसी के लिए जी जान से प्यार करना कितना गुना है जय परकास चाता था कि हम अच्छे से रहें अच्छे से बाचित करें अच्छे से अपना परिवार बसाएं लेकिन में कल एक अपराधी की गिरफतारी हुई उसने ही पूरा डीटेल से बताया कि ये सारा घटना के पीछे उस लरकी ललीता का हाथ है ललीता ने ही इस ताजिस रच के जैपरकास को गोवा से बुलाई और बुलवा करके पेरहमी से मरवा डाली अब आप लोग बताये कि आप लोग को क्या रहा है इस घटना के बारे में आपको बता करके मुझे किसी को परसान करना नहीं है बलकि आप लोग को जागरुक करना है और आप लोग इस घटना से जागरुक हो इसलिए मैं आपको जो है ए घटना जो सची घटना है और बिहार क मुझ़पर्पर की गटना है, जिसको मैं आपको बतला रहा हूं. ज़रा सोची को कि अधा कि ए मियला जो है, जैपरकास के मा, जैपरकास की भावी, जैपरकास की भरे भाई भी बताएं, कि जैपरकास बहुत जी जान से चाहता था, लेकिन बदले में उसको मिला क्या मौत सजा यही है प्यार करने की सजा मौत मिला पिरहमी से मार डाला गया प्यार जो है एक सुटकेस में बंद होकर के गाइब हो गया पिटारा में बाकी इसके बारे में आप भी अपना राय दिजिएगा आप देख रहे थे CKTV इंडिया नियुच चित्राइजन कुश्वाह के साथ नमस्कार जाहिंद